Hello and welcome to this channel. मेरा नाम है डॉक्टर राजेश और आप देख रहे हैं Ortho Gyan. वीडियो के शुरू होने से पहले मैं आपको अपने बारे में बता दूं, मैं फ़िलहाल एम्स दिल्ली में as a senior resident work कर रहा हूं। आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो इशू है फ्रैक्चर से रिलेटेड, उसके बारे में बात करने वाले हैं। ये है Stiffness. तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रैक्चर का इलाज चाहे ऑपरेशन के ज़रिए किया जाए या फिर प्लास्टर के ज़रिए किया जाए, दोनों ही कंडीशन में बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन हो सकती हैं और इनमें से जो सबसे इम्पोर्टेंट कॉम्प्लिकेशन है उसी के बारे में आज मैं आपसे बात करूंगा। ये कॉम्प्लिकेशन है Stiffness. Stiffness का मतलब है कोई भी आपके जो जॉइंट्स हैं उनमें जकड़न आना। ये जकड़न ज़्यादातर घुटने, ankle या फिर आपकी जो रिस्ट है, elbow है, इनके आसपास जो भी फ्रैक्चर होते हैं उनका इलाज चाहे आप ऑपरेशन से कराएं या फिर आप प्लास्टर के ज़रिए कराएं, ये जॉइंट के अंदर जो Stiffness है उसका रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। Stiffness का कारण होता है किसी भी जॉइंट का यूज़ में ना लिए जाना। अगर मैं अपने जॉइंट्स को भी एक ही पोजीशन में कई दिनों, कई हफ्ते या कई महीनों तक अगर मैं रखूं बिना फ्रैक्चर के, तो भी मेरे जो जॉइंट्स हैं उनमें Stiffness आ जाएगी। साथ ही अगर जब फ्रैक्चर होता है तो उस कंडीशन में फ्रैक्चर के आसपास जो ब्लड निकलता है, ये ब्लड इकट्ठा होकर एक टाइट स्ट्रक्चर बनाता है, जिसकी वजह से आसपास के जो जोड़ हैं उनमें टाइटनेस या फिर हम कह सकते हैं Stiffness आ जाती है। साथ ही फ्रैक्चर के दौरान जब चोट लगती है तो उसकी वजह से आसपास की जो मांसपेशियां हैं, जो टेंडन्स हैं, लिगामेंट है, उनके अंदर भी इंजरी होती है और उसकी वजह से फाइब्रोसिस होता है। फाइब्रोसिस का मतलब ये एक तरीके का हीलिंग टिश्यू होता है जो आपस में जो भी टेंडन, मसल या फिर लिगामेंट या फिर बोन होती है उनको आपस में एक तरीके से चिपका देता है और इसी की वजह से जो आपके जोड़ होते हैं उनमें जकड़न डेवलप हो जाती है। इसी जकड़न को Stiffness कहा जाता है। अगर आप Stiffness से सफ़र कर रहे हैं तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि डॉक्टर की एडवाइस के बाद में अपने जो भी जॉइंट फ्री हैं उनको आपको एक्सरसाइज करते रहना है। सपोज़ अगर आपकी elbow में फ्रैक्चर है तो जनरली जो प्लास्टर होता है वो आपके रिस्ट से लेके और आपके जो आर्म है वहाँ तक चढ़ाया जाता है। इस दौरान आपका कंधा फ्री रहता है, आपके उंगलियाँ रहती हैं वो फ्री रहती हैं, तो फ्रैक्चर हीलिंग के दौरान, प्लास्टर के दौरान भी आपको अपने उंगलियों को हिलाते रहना है, कंधे को आपको हिलाते रहना है, जिससे कि आपके कंधे और हाथ की जो, जो भी जॉइंट्स है उन सब के अंदर Stiffness डेवलप ना हो। इसके साथ ही आप अपनी जो मांसपेशियां हैं उनको प्लास्टर के अंदर भी आप कोशिश कर सकते हैं कि उनको आप टाइट करें। सपोज़ आपका प्लास्टर अगर रिस्ट से लेके और अपने जो डेल्टॉइड का इंसर्शन होता है मिड आर्म पे वहाँ तक है, तो आप अपन कोशिश करें कि प्लास्टर के अंदर भी अपने हाथ को ऊपर की तरफ इस तरीके से मोड़ें। इससे आपकी जो अंदर की मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगी और Stiffness होने के चांसेस भी कम हो जाएंगे। आप जो गर्म सिकाई भी कर सकते हैं ताकि आसपास की जो मसल्स हैं और लिगामेंट है वो रिलैक्स हो, और गर्म सिकाई करने के बाद में आप अपनी जो मसल्स हैं, जॉइंट्स हैं, उनको मूव कर सकते हैं, जिससे स्टिफनेस भी कम होगी। अगर इस एक्सरसाइजेस के दौरान आपको दर्द होता है तो इसके लिए आप जो एनाल्जेसिक्स हैं लाइक डाइक्लोफेनिक हो गया, ट्रामाडोल हो गया, ऐसे एनाल्जेसिक्स भी आप ले सकते हैं, या फिर आप टॉपिकल जो एनाल्जेसिक होते हैं, डाइक्लोफेनिक जेल हो गया, ये सबका यूज़ करके भी आप जो दर्द है उसको कम कर सकते हैं। लेकिन दर्द की वजह से ये नहीं कि आपको उस जॉइंट की बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं करनी है। जो सबसे इम्पोर्टेंट पूरे फ्रैक्चर हीलिंग के दौरान, चाहे वो फ्रैक्चर कहीं का भी हो, चाहे elbow का हो, चाहे रिस्ट का हो, नी का हो, ankle का हो, आपको बस जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है उसका यही ध्यान रखना है कि आपको सारे जॉइंट्स को मूव करते रहना है। फिजियोथेरेपी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, इस चीज़ को आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आपके कोई फ्रेंड और फैमिली मेम्बर्स हैं जो फ्रैक्चर से सफ़र कर रहे हैं तो इस वीडियो को प्लीज़ शेयर कीजिए, ताकि वो भी जाने कि जो फिजियोथेरेपी है या एक्सरसाइज है वो कितनी इंपॉर्टेंट है फ्रैक्चर हीलिंग के लिए, और फ्रैक्चर के दौरान होने वाले जो मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन है स्टिफनेस, उसको भी एक्सरसाइज और फिजियोथेरेपी के ज़रिए किस तरीके से कम किया जा सकता है। Thank you for watching this video.